mission दो हज़ार चौबीस को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज तमिलनाडु जा रहे हैं. वो चेन्नई में तमिलनाडु के सीएम स्टालिन से मुलाकात करेंगे. इस दौरान वो स्टालिन को तेईस जून को पटना में होने वाली विपक्ष की बैठक के लिए निमंत्रण देंगे. इस बैठक में विपक्ष के कई बड़े नेताओं के भाग लेने की उम्मीद है.
दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में एक साल से भी कम समय बाकी है, जिसे देखते हुए सभी दल तैयारियों में जुटे हुए हैं। BJP नेता जहां जनसंपर्क अभियान के तहत अलग अलग राज्यों का दौरा कर रहे हैं, तो वहीं विपक्षी दलों ने भी पटना में तेईस जून को अहम बैठक बुलाई है। इस मीटिंग को लेकर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने नीतीश कुमार पर जोरदार हमला बोला।
जो बिहार जा रहे हैं वो वहां के भ्रष्टाचार पर भी नीतीश कुमार जी से जरूर पूछें कि सत्रह सौ पचास करोड़ का पुल एक बार नहीं कई बार ताश के पत्तों की तरह ढह गया।
वहीं कांग्रेस सांसद मनीष तिवारी ने दावा किया कि दो हज़ार चौबीस के लिए यू पी ए थ्री जरूर बनेगा।
बुनियादी बात यह है, जब एक बारी मूल्यों पर आ, ये सारी विपक्षी एकता आधारित होगी तो यू पी ए थ्री ज़रूर और निश्चित बन सकता है।
उधर महाराष्ट्र से उद्धव ठाकरे और शरद पवार भी बैठक में शामिल होंगे।
विपक्षी बैठक और सीएम नीतीश कुमार के तमिलनाडु दौरे को लेकर BJP के बिहार प्रदेश अध्यक्ष Samrat Choudhary ने तंज कसा. Samrat Choudhary की दलील है कि बिहारी अस्मिता को खत्म कर सीएम नीतीश स्टालिन को मनाने जा रहे हैं, जबकि मैं तो चाहूंगा कि विपक्ष के सभी नेता पटना आए, लिट्टी चोखा खाए, जरूरत पड़े तो हम लोग भी बिहारी व्यंजन पहुंचाएंगे.
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मंगलवार को तमिलनाडु जा रहे हैं। तेईस जून को पटना में विपक्षी एकता को लेकर होने वाली बैठक से पहले नीतीश कुमार का यह दौरा बेहद अहम है। मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तमिलनाडु के सीएम एमके स्टालिन को खुद पटना में होने वाली विपक्षी एकता की बैठक में आने का न्यौता देंगे। सीएम नीतीश चाहते हैं कि स्टालिन से वादा लेकर ही वो पटना लौटे। इतना ही नहीं, तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर राव, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी और आंध्र प्रदेश के पूर्व सीएम चंद्रबाबू नायडू को भी मनाने की कोशिश होगी। जाहिर है नीतीश कुमार का एक दिवसीय तमिलनाडु दौरा बेहद बिजी रहने वाला है। दूसरी ओर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के तमिलनाडु दौरे पर BJP चुटकी ले रही है। BJP प्रदेश अध्यक्ष Samrat Choudhary ने तंज कसते हुए कहा कि नीतीश कुमार सीएम की कुर्सी की गरिमा को और कितना गिराएंगे। लोकसभा चुनाव में JDU आधी हो जाएगी और विधानसभा चुनाव में पूरी तरह से साफ हो जाएगी।
जहां नीतीश कुमार जी कभी इस पॉकेट से राष्ट्रीय अध्यक्ष निकालते हैं, कभी इस पॉकेट से राष्ट्रीय अध्यक्ष, और नीतीश कुमार किसी के नहीं है, ध्यान रखिएगा, नीतीश बाबू किसी के नहीं है। आगे के दिनों में दिखेगा आपको दो हज़ार चौबीस में नीतीश कुमार जी का खाता नहीं खुलेगा, फिर देखिएगा कि नीतीश बाबू क्या करते हैं।
इतना ही नहीं, BJP के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Choudhary भी विपक्ष के दिग्गज नेताओं को पटना बुला रहे हैं. कह रहे हैं तेईस जून की बैठक में सब आए, लिट्टी चोखा खाएं, जरूरत पड़े तो हम लोग भी बिहारी व्यंजन पहुंचाएंगे।
वो करें, बैठक करें, लिट्टी चोखा खाएं, उसमें क्या दिक्कत है। बिहार आए, बिहार के व्यंजन को दिक्कत हो रहा है तो हम लोग भी देंगे, हम लोगों को भी कहा जाए, हम लोग भी व्यंजन पहुंचाएंगे। अरे भाई, बिहारी अस्मिता का सवाल है।
BJP के तंज पर महागठबंधन के नेताओं ने एक साथ मोर्चा खोल दिया. कांग्रेस, आर जे डी और JDU पूछ रही है कि BJP को इतनी बेचैनी क्यों है। तेईस जून की मीटिंग होने दीजिए, सब साफ हो जाएगा. BJP डरी हुई है.
देखिए, BJP वालों का ये आदत में शुमार हो गया है, वो आधारहीन बातों को लेकर बयान देते रहते हैं। उनके बयानों का क्या मतलब? बैठक हमारी है, परेशानी उनको हो रही है, उनको इंतजार करना चाहिए तेईस जून का। देखिए उस बैठक में कौन कौन लोग आते हैं और क्या निर्णय होता है। इतना स्पष्ट है, समान विचारधारा के दलों के विभिन्न राज्यों के कई बड़े नेता उस बैठक में आ रहे हैं।
असली सवालों का, जनता के सवालों का जवाब BJP नहीं देगी, लेकिन इनको महागठबंधन की जो गैर भाजपा विपक्षी दलों की बैठक होनी है उसकी चिंता सता रही है। और वैसे भी गर्मी ज़्यादा है, BJP की बेचैनी समझी जा सकती है। BJP पहले जनता के सवालों का जवाब दे जिन्होंने जुमलेबाजी की बौछार की है।
नीतीश कुमार जी के प्रयास लगातार रंग ला रहे हैं। विपक्ष के प्रमुख नेताओं से उनकी मुलाकात हुई थी और अब बिहार में तेईस जून को विपक्ष के सभी नेता मिल बैठकर आगे की रणनीति तैयार करेंगे। भाजपा के लोग जानते हैं कि आने वाले समय में देश की सत्ता से उन्हें बेदखल होना है, इसीलिए नीतीश कुमार जी पर इस तरह से हमलावर है।
महागठबंधन के नेता खुद को एकजुट दिखाना चाहते हैं, लेकिन ये तस्वीर महागठबंधन की एकजुटता पर सवाल है. दो दिन पहले कांग्रेस से इस्तीफा देने वाले तेज तर्रार प्रवक्ता कुंतल कृष्ण ने BJP का दामन थाम लिया. विपक्षी एकता को लेकर होने वाली बैठक से पहले महागठबंधन के लिए ये एक झटका है. इस दौरान कांग्रेस नेता शीला कुशवाहा समेत कई लोगों ने BJP की सदस्यता ग्रहण की. शिवम, जी मीडिया।